इस वक्त की सबसे बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं दिनेश अरोडा ने कहा कि संजय सिंग प्रभावचाली व्यक्ती है दिल्ली के राउ जवन्यू कोट में E.D. की तरफ से दलीले दी गई है दिनेश अरोडा ने पहले संजय का नाम नहीं लिया ये E.D. की तरफ से बताया गया है और ये भी कहा कि संजय सिंग के प्रभाव की वज़ा से नाम नहीं लिया ये बड़ी जानकारी निकल करके सामने आ रही है क्योंकि इनी दलीलों के आधार पर दिल्ली की राउ जवन्यू कोट से E.D. को रिमांड मिलनी है संजय सिंग की संजय सिंग ने इसे पहले कोट में कहा था कि कोई भी सबूत E.D. को नहीं मिला है और वज़ा बताई जाए दिनेश अरोडा जोकी सरकारी गवहा है अब और ऐसे में अब E.D. की तरफ से कहा गया है क्योंकि पैसला सुरक्षित रखा गया है दस दिन की रिमांड E.D. की तरफ से मांगी गई है पहले कर 10 घंटे से जादा समय तक संजय सिंग से पूश्तार्श होती है E.D. की पास सवालों की लंबी फेरिस्ट है जिसका जवाब संजय सिंग ने नहीं दिया और इस वक्त की सबसे बड़ी खाबर हम आपको बता रहे हैं कि जो दलीले E.D. की तरफ से दी गई है इसमें E.D. की बड़ी दलील ये है कि प्रभाव की वज़ह से नाम नहीं लिया गया मेरे सेयोगी आनंद तिवारी इस वक्त मेरे साथ लाइव मौजूद है आनंद दस दिन की रिमांड E.D. की तरफ से मांगी गई है फैसला सुरक्षित है लेकिन ये नई दलील सामने आई है कि प्रभाव की वज़ह से संजे सिंग का पहले नाम दिनेश अरोडा ने नहीं लिया और क्या जानकारी देखिए जब संजे सिंग ने दिनेश अरोडा की भूमिका को लेकर सवाल खड़े किये तो E.D. ने कहा कि दिनेश अरोडा ने ये कहा कि संजे सिंग एक प्रभावशाली शक्स है और विजे नायर ने उन्हें धमकी दी इसलिए उन्होंने संजे सिंग का नाम का पहले दिक्र नहीं किया था दिनेश अरोडा ने ये भी बताया जो E.D. ने कहा कि दो अभी और ऐसे नाम है जिसका दिक्र उन्होंने नहीं किया है अब सबसे महत्पूर्ण बात ये है कि जो E.D. ने दलिल दिये है कि तीन लोगों से आमना सामना संजे सिंग का कराना है उसमें एक शक्स तो दिनेश अरोणा ये साफ हो गया है दो और लोगों से किस तरह का कंफरेंट होगा ये फरदर आगे की जो रिमांड E.D. को मिलेगी संजे सिंग की उस पर निर्भर करता है और आगे किस तरह से इस पूरे मामले में जो कडिया है उनको जोड़ा जाएगा क्योंकि E.D. ने लगतार आरोप लगा हैं आज कोट में कि करीवन तीन करोर पे का ट्रांजेक्शन जो लेंदेन है वो संजे सिंग के घर पे हुआ है और जो संजे सिंग के करमचारी है सर्वेश मिश्रा उनके जरी हुआ है इंडरो स्पिट के जरी भी हुआ है दिने शरोडा के जरी हुआ है तो यह गंभीर आरोप जो है वो आज E.D. ने लगा हैं लेकिन इन्हें साबित करना पड़ाएगा कि जब संजे सिंग की आज अभी कोट ने फैसला सुरक्षीत रखा है कोट कितने दिन की रिमांड जो है वो संजे सिंग की E.D. को देती है और उस रिमांड के दोरान जो समय E.D. को मिलेगा उसमें E.D. क्या नए साब्ष सबूत जो है वो संजे सिंग के खिलाब जोटाएगी और फरदर अगले कोट के सुनवाई में वो किस तरे के साब्ष जो है वो कोट के सामने रखेगी तो अभी संजे सिंग की मुश्किले कम होने का नाम नहीं ले रही है ठीक है अनंद रही है आप हमारे साथ हम लोटेंगे आपके पास दरसल दिली के शराब घोटाला मामले में E.D. ने जो चार्चीर दाखिल की है उसमें एक बड़ा परदाफाश हुआ है चार्चीर में ये बताया गया है कि शराब कारोबारी अमित अरोडा और दिनेश अरोडा की मुलाकात मनी सिसोधिया से कैसे हुई और संजे सिंग का इस मुलाकात में क्या रोल था इस बारे में आईए आपको हम विस्तार से बताते हैं दरसल चाटशीर के मताविक अबसे 3 साल पहले, यानि साल 2020 में शराब कारुबारी अमित अरोडा और दिनेश अरोडा ने संजे सिंग से मुलाकात की थी. ये दोनों शराब कारुबारी संजे सिंग के घर पर जाकर उनसे मिले थे। उस दिन संजे के घर पर दिनेश अरोडा ने अमित अरोडा को विवेक त्यागी से मिलवाए थे। विवेक त्यागी, मनीज सिसोधिया और संजे सिंग का बेहत करीबी है। इस मीटिंग में संजे और दोनों शराब कारुबारियों के लावा सरवेश मिश्रा और संजे सिंग के पीए अजीत त्यागी भी शामिफ है। और इस मिटिंग में अमित अरोडा के शराब बिजनस पर चट्चा हुई संजे सिंग ने अमित अरोडा के सामने एक शर्ट रखी संजे ने अमित अरोडा से अपने कुछ खास लोगों को शराब बिजनस में घुसाने की शर्ट रखी शर्थ मानने पर संजे ने अमित अरोडा को मनीश सिसोधिया से मिलवाने का वादा किया अमित अरोडा अपने शराब कारुबार बढ़ाने के लिए मनीश सिसोधिया से मिलना चाहता था संजे सिंग ने मनीश सिसोधिया से अमित अरोडा की मुलाकात करवाई और इस मुलाकात में एक डॉक्यूमेंट तयार करने की बात थी गई मनिय सिसोधिया और अमित अरोडा ने शराब कारुबार में अपने अपने फाइदे की बाते की और एक प्रेहत एहम और बड़ी खबर ये है कि आमादमी पार्टी का एक बड़ा नाम मादमी पार्टी के नेता संजय सिंग की एडी ने गिरफतारी की और आज राउजेविन्नी कोर्ट में पेश किया है उनकी दस दिन की कस्टडी की मांग किये और एडी का दावा ये है कि उन्हें अभी और आगे पूस्ताच करवानी है क्योंकि खुली मिलाकर तकरीबन 22 लोगों की गिरफतारी इस दिल्ली की नई शराब नीती के घोटाले के मामले में हुई है जिसमें की मने लॉंडरिंग का आरोप लग रहा है जिनकी की गिरफतारी हुई है इस तरह के आरोपों में प्रिविंशन ओफ मनी लॉंडरिंग एक्ट के तहत ये गिरफतारी संजे सिंग की हुई है आज कोट में पेश किया गया दुनों पक्षों की दलीले कोट ने सुनी है फैसला सुरक्षित रखा है दस दिन की रिमांट की मांग किये एडी ने और कहा है कि अभी कुछ और ऐसे लोग है जिन से आमना सामना भी करवाना है पूछता चागे करनी है लेकिन खास बात ये कि संजय सिंग ने खुद को बेकुसूर बताया है कोट में कहा कि अगर मैं खु कुसूर वारू मुझे किसी भी तरह से नोटिस नहीं दिया गया लेकिन बड़ा सवाल ये भी पूछा गया कोट की ओर से एडी क्यों कि आखिर अगर आपको पैसों के लेंदिन की जानकारी पहले से थी तो गिरफतारी अभी क्यों है कोट में ये एडी ने कहा है कि दर असल दिनेश अरोडा ने पहले इस बात को अपने बयान में दर्ज करवाया कि वो एक प्रभाव शाली नेता है और इसी लिए उन्हें डराया धमकाया भी गया था और अब जबकि ठोस सुबूत भी है ये गिरफतारी संजे सिंग की हुई है आनन्द तिवारी हमारे से योगे इ इडी के तरफ से यही रखी गई कि उन्होंने मनी ट्रेल की बात जो है वो आज कोट को बताई कि किस तरह से किस आधार पर संजे सिंग की गरपतारी हुई है उन्होंने बताया कि किस तरह से करीमन तीन करोड रुपे जो है वो संजे सिंग के घर पर जो है वो ट्रांसफर कि उनके नाम का जिक्र किया गया इंड्रो इस्पिट कंपनी जो है शराब की उसका जिक्र किया गया और दिनेश अरोडा का जिक्र किया गया ये भी कहा गया कि दिनेश अरोडा ने माना कि यहां एक करोड पर उनके जरीए पहुचाए गए हैं इंड्रो इस्पिट के जरीए भी अमित अरोडा है इनकी मुलाकात होती है करीबन 2-3 मर्तबा संजे सिंग के घर पर यह मुलाकात होती है वहाँ पर आपकारी नीती से पहले संजे सिंग उन्हें यह कहते हैं कि अगर आपको मनीज सिसोदिया से मिलना है तो उसके पहले आपको कुछ मेरा कोई मेरे नीजी से मुलकात हुई यहां तक की एडी ने अपनी चार्डशीट में दर्ज की हुई है जिसका जिकर आज राउजेवे नियुकोर्ट में रखा गया है कि कौन कौन सी बाते हैं जो अब तक की पूछाच में सामने आई है जो चार्डशीट में दाखिल है लेकिन दो तस्वीर हम अ अपनी पार्टी की ओर से एहम भूमी का निभाते चले जा रहे हैं और ऐसे में संजे सिंख की एक बड़ी भूमी का एडी की अफटक तफ्तीश में सामने आई है और आज जबकि कोर्ट में पेश किया गया है एडी की ओर से दस दिन की रिमांड की मांग की गई है और ED का कहना है कि अपने रिटन दस्तावेज में उन्होंने कोड के सामने दस दिन की किस्टिडी की मांग की थी ताकि और लोगों के सामने उन्हें बिठा कर पूस्ताच की जाए लेकिन अगर साथ दिन की भी रिवान मिलती है तो भी अपनी पूस्ताच वो इसमें मकमल कर सकते है